हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो अगर आप एफ एन ओ ट्रेडर हैं, फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं, तो sensibull एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। उसके बारे में इंफॉर्मेशन होना चाहिए कि कैसे हम उसका इस्तेमाल करेंगे। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि sensibull आपका पेड प्लेटफॉर्म है, उसको यूज़ करने के लिए हमें पे करने की ज़रूरत है। लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप sensibull को बिल्कुल फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं और क्या-क्या यूनिक फीचर्स वहां पे दिए गए हैं। तो अगर आपका ट्रेडिंग और Demat account Zerodha में है या फिर Angel One में है, तो आप बिल्कुल sensibull के प्रीमियम फीचर्स को फ्री में यूज़ कर सकते हैं। sensibull को यूज़ करने के लिए कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। वहीं अगर आपका Demat account Zerodha या फिर Angel One में नहीं है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके जो भी आपको बेहतरीन लगता है, Zerodha बेहतर लगता है तो Zerodha में आप ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं। Angel One बेहतर लगता है तो आप Angel One में ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं। लिंक आपके सहूलियत के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो चलिए सबसे पहले हम Zerodha के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को ओपन करते हैं, देखते हैं कि यहाँ से हम sensibull को कैसे फ्री में यूज़ कर सकते हैं। तो आपको कहीं पे भी और जाना है और आपको ऑप्शन चेन पे क्लिक करना है, स्पेशली एफ एन ओ स्टॉक्स या फिर निफ्टी बैंक निफ्टी को सिलेक्ट करना है। फिर आपको see full option chain for free, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपका ऑप्शन चेन ओपन हो जाएगा। फिर sensibull के पे क्लिक कर देना, इसके होम पेज पे आ जाएंगे। Angel One के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे जाना और इसके आपको होम पेज पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे जाना है, नीचे आपको होम पेज पे ही sensibull देखने को मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आपका sensibull का प्लेटफॉर्म ओपन हो जाएगा और दोनों जगह सारा का सारा फीचर्स आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। कुछ भी आपको sensibull में पे करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपका ट्रेडिंग और Demat account Zerodha या फिर Angel One में होना जरूरी है। तो चलिए अब हमारे साथ आप भी sensibull के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को ओपन कर लीजिए, ताकि जो भी फीचर्स मैं बता रहा हूँ हमारे साथ आप भी ओपन कीजिए, आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे बेसिकली sensibull के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे फोकस करें तो यहाँ पे बेसिकली आपका ट्रेड एक ऑप्शन दिया गया, इसमें मल्टीपल ऑप्शन है, स्ट्रेटजी बिल्डर, स्ट्रेटजी विजार्ड है, ईजी ऑप्शन है और वर्चुअल पोर्टफोलियो है। उसके बाद आपका एनालाइज सेक्शन है, इस दो पे हमें फोकस करना है, वॉच लिस्ट, पोजीशन और ऑर्डर। जिस भी ब्रोकर में आपका जो भी वॉच लिस्ट बना हुआ है, पोजीशंस ऑर्डर बना हुआ, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अगर आप Zerodha से लॉगिन करते हैं तो Zerodha वाला सारा पोजीशंस ऑर्डर देखने को मिलेगा। Angel One से लॉगिन करते हैं तो Angel One का पोजीशन ऑर्डर देखने को मिल जाएंगे। तो मेन फीचर्स आपका यही दो सेगमेंट में, ट्रेड एंड एनालाइज। तो चलिए एक एक करके हम इसके सारे फीचर्स को समझते हैं और कैसे यूज़ करना वो आपको क्लैरिटी के साथ आइडिया मिल जाएगा। बस एक ही काम करना है, इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना और पहली बार चैनल पे विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह के और भी इंफॉर्मेटिव कंटेंट आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहेंगे। और वीडियो पसंद आता है प्लीज़ लाइक करके मोटिवेट भी जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहला इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है जो हम भी डेली इस्तेमाल करते हैं वो है आपका ऑप्शन चेन। इसके ऑप्शन चेन पे जाना और देख सकते हैं बेहतरीन तरीके से ऑप्शन चेन में सारा कुछ दिया गया है। आपको ग्रीक दिया गया, open interest, change in open interest, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे।
उसके बाद अब हम यहाँ पे स्टार्टिंग से शुरू करते हैं, ट्रेड पे जाते हैं। ट्रेड पे जाने के बाद सबसे पहला ऑप्शन आता है आपका स्ट्रेटजी बिल्डर का, तो इस पे आपको क्लिक करना है। अब इस पे क्या है कि खुद से आप अपने लिए स्ट्रेटजी बना सकते हैं, नहीं तो नीचे कस्टमाइज स्ट्रेटजी भी दिया गया। अगर आप यहाँ पे कॉल बाई करते हैं तो कॉल बाई पे हमने क्लिक कर दिया तो देखिए आपका यहाँ पे कंप्लीट पे ऑफ चार्ट मिल जाएगा कि आपका यहाँ पे कितना मार्जिन, कितना फंड चाहिए होगा, ब्रेक इवन पॉइंट क्या है, कब आपको प्रॉफिट मिलेगा, प्रॉफिट परसेंटेज कितना है वो आपको देखने को मिल जाएगा, मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है, मैक्सिमम लॉस कितना है, यानी एक जो पे ऑफ चार्ट आपका कंप्लीट बनता है वो बन जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पे आपका पे ऑफ टेबल भी मिल जाता है। सारे लोग पे ऑफ चार्ट तो दे देते हैं, पे ऑफ टेबल बहुत कम जगह देखने को मिलता है। आपको यहाँ पे प्रोजेक्शन दिखाया जाता है कितना प्रॉफिट होगा, और अगर इस प्राइस पे एक्सपायरी दिया तो अगर आप यहाँ पे प्राइस इंक्रीज कर देते हैं तो देख सकते हैं आपका प्रॉफिट भी इंक्रीज होगा। तो इसके हिसाब से कहाँ पे क्लोजिंग दे सकता है और उस क्लोजिंग प्राइस पे हमें कितना प्रॉफिट मिलेगा, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और इसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे ग्रिक्स भी देख सकते हो, स्ट्रेटजी चार्ट भी आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये सारा कुछ काफ़ी एडवांस फीचर दिए गए हैं। इसके अलावा अगर आप इसी ट्रेड को बैक टेस्ट करना चाहते हो तो आप ऐड टू वर्चुअल कर सकते हो, यानी ये आपके वर्चुअल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में चला जाएगा, वहाँ पे आप बैक टेस्ट कर सकते हो कि हमने जो स्ट्रेटजी बनाया वो सही है या फिर नहीं है। जैसे यहीं पे अगर हम और कुछ बात करें, रेंज फॉरवर्ड स्ट्रेटजी के ऊपर बात करते हैं, तो इस पर हमने क्लिक कर दिया तो ये हमारा स्ट्रेटजी बनकर तैयार हो गया। इसमें हमें फंड कितनी ज़रूरत होगी वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, लगभग वन लाख के करीब ज़रूरत होगी। ब्रेक इवन पॉइंट क्या है वो आपको देखने को मिल जाएगा, प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी कितना वो आपको देखने को मिल जाएंगे, मैक्सिमम प्रॉफिट मैक्सिमम लॉस क्या है वो देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको सारा कुछ देखने को मिल जाएंगे। इसका आप प्रॉफिट लॉस टेबल भी देख सकते हैं, ग्रिक्स भी देख सकते हैं, तो ये सब कुछ आपको देखने को मिल जाएंगे। और इसी ट्रेड को अगर हम वर्चुअल में ऐड करना है तो ऐड टू वर्चुअल पे आपको क्लिक करना है, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट पोर्टफोलियो या क्रिएट पोर्टफोलियो करना होगा। नेम हम एबीसी कुछ भी रख देते हैं। उसके बाद इस पर हम क्रिएट पे क्लिक कर देते हैं। तो आपको बस यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म करते ही आ, ये हमारे वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे ऐड हो जाएगा। देख सकते हैं वर्चुअल पोर्टफोलियो पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एबीसी के नाम से देखने को मिल रहा है और ये कितना प्रॉफिट दे रहा है या लॉस दे रहा है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप कोई स्ट्रैटेजी बनाते हैं तो रियल में ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे इन सारे फीचर्स के अलावा वर्चुअल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म भी दिया गया है। उसके अलावा आप यहाँ पे रेडीमेड अपना पोजीशंस भी सारा कुछ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पे खुद से स्ट्रैटेजी बनाना, फॉर एग्जांपल हमें खुद से अपना कस्टमाइज स्ट्रैटेजी बनाना है तो build a new custom strategy पे क्लिक करना है, आपका ये खुल जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर हमें ट्वेंटी थाउजेंड के कॉल ऑप्शंस को बाई करना है तो हमने कॉल ऑप्शंस बाई कर लिया। वहीं ट्वेंटी थाउजेंड टू फिफ्टी के कॉल ऑप्शंस को हमें बेचना है तो यहाँ पे हमने सेल पे क्लिक कर दिया, डन पे क्लिक कर दिया। अब देखिए इसके अकॉर्डिंग हमारा पे ऑफ चार्ट बन के तैयार हो गया। मार्जिन कितना चाहिए, ट्वेंटी फोर थाउजेंड करीब चाहिए। Break even point twenty thousand sixty seven के ऊपर प्रॉफिट मिलेगा।
और मैक्सिमम प्रॉफिट 9000 है, मैक्सिमम लॉस हमारा 3000 है। तो सारा कुछ पे ऑफ चार्ट बन के तैयार है। आप प्रॉफिट लॉस टेबल भी देख सकते हैं, यानी इसी लेवल पे अभी 19,986 पे यहीं पे एक्सपायरी दिया है तो मेरा पंद्रह रुपये का नुकसान होगा, और इससे थोड़ा सा ऊपर अगर एक्सपायरी दिया 100 पॉइंट ऊपर तो हमें यहाँ पे लगभग 2000 से ज़्यादा का प्रॉफिट होगा। तो कहाँ पे एक्सपायरी देने पे कितना प्रॉफिट लॉस होगा सारा कुछ आप चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो है स्ट्रेटजी बिल्डर वाला कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। कहीं भी कुछ भी कंफ्यूजन हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, होगा तो इसके ऊपर एक और फ्रेश वीडियो हम बना के उस कंफ्यूजन को दूर करने की कोशिश करेंगे। वैसे कमेंट में भी आपको रिप्लाई करके कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश किया जाएगा। उसके बाद दूसरा ऑप्शन आता है आपका स्ट्रेटजी विजार्ड, इस पर क्लिक करते हैं। अब ये भी आपके ट्रेडिंग को और सिंपल बना दिया है। जैसे निफ्टी अभी आपका 19,978 पे मूव कर रहा है, आपका यहाँ पे प्रिडिक्शन क्या है कि निफ्टी इसके एबव जाएगा या फिर नीचे जाएगा। एबव जाएगा तो यहाँ पे आपको एबव क्लिक करके गो पे जाना है और आपके इसके हिसाब से स्ट्रेटजी बन के तैयार हो जाएगा। जो भी स्ट्रेटजी को आपको ट्रेड करना ट्रेड कर सकते हैं। वर्चुअल ट्रेड करना आप ऐड टू वर्चुअल में कर सकते हैं, ये वर्चुअल ट्रेड ऐड हो जाएगा। यहीं अगर आपको लगता है कि यहाँ से नीचे जाएगा तो बिलो करके गो पे क्लिक कर देना है, उसके लिए स्ट्रेटजी बन के तैयार हो जाएगा। अगर आपको लगता है एक पार्टिकुलर रेंज में रहेगा तो बिटवीन सेलेक्ट करना। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें लगता है कि निफ्टी 19,800 से लेके 20,200 के रेंज में रहने वाला है फोर्टीन ऑफ सितंबर एक्सपायरी तक, तो इस पर हम क्लिक कर दिए। अब इसके लिए जो भी स्ट्रेटजी है वो हमारा बन के तैयार हो गया। जैसे हम पे ऑफ चार्ट देखते थे वैसे यहाँ पे आप सारा कुछ देख सकते हैं। तो ये है ना एक बेहतरीन फीचर। इसके अलावा यहाँ पे और भी फीचर दिए गए, ईजी ऑप्शंस पे जाइए। अब ट्रेडिंग को और आसान बना दिया। यहाँ पे देखिए करेंसी में भी है, निफ्टी में भी है, बैंक निफ्टी सब जगह। क्या करना, बस आपको डायरेक्शन पिक करना है कि मार्केट क्या रहेगा। ऊपर जाएगा तो अप पे क्लिक कर देना है, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे maximum profit maximum loss strategy बनकर तैयार हो जाएगा। न्यूट्रल रहेगा तो न्यूट्रल के लिए स्ट्रेटजी तैयार है। मार्केट अगर डाउन रहेगा तो डाउन के लिए तैयार है। वैसे ही निफ्टी में भी अप रहेगा तो अप के लिए स्ट्रेटजी बनकर तैयार है, न्यूट्रल है तो न्यूट्रल के लिए स्ट्रेटजी बनकर तैयार है, डाउन है तो डाउन के लिए स्ट्रेटजी बनकर तैयार है। यानी आपको कुछ नहीं करना, बस ये फाइंड करना है कि मार्केट का रेंज कहाँ पे रहेगा, अपसाइड, डाउन साइड या फिर रेंज बाउंड, जो भी आपको लगता है वो बस आपको बताना है sensibull को, उसके हिसाब से आपको कस्टमाइज स्ट्रेटजी तैयार करके दे देगा। तो ये सब कुछ बहुत कम जगह पे मिलता है और ये सब कुछ हमारे ट्रेडिंग को आसान बना सकता है, जो हम ट्रेडिंग डिसीजंस लेने के लिए इतना मेहनत करते हैं। तो हमें बस एनालिसिस पे फोकस करना है, एनालिसिस करके हम sensibull को देंगे और उसके बेसिस पे ये हमें स्ट्रेटजी बना के देगा। तो यहाँ पे हमने ट्रेड सेक्शन में स्ट्रेटजी बिल्डर देख लिया, स्ट्रेटजी विजार्ड देख लिया, एजी ऑप्शंस देख लिया। उम्मीद करते हैं कि ये तीनों कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। एक और चीज़ जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, वर्चुअल पोर्टफोलियो अलग से भी दिया गया, इस पे भी जाके आप अपने लिए नया पोर्टफोलियो बना सकते हैं या फिर जो पोर्टफोलियो हमने पहले से ऐड किया है उसको आप एडिट कर सकते हो, वहाँ पे नया स्ट्रेटजी आप खुद से बना सकते हो और उसको वर्चुअली चेक कर सकते हो कि हमारा स्ट्रेटजी कितना एक्यूरेट है या फिर नहीं है। तो कोई भी स्ट्रेटजी बनाने से पहले आप ज़रूर उसको वर्चुअली चेक कर लीजिए कि हमें वो एक्यूरेसी दे रहा है या फिर नहीं दे रहा है। तो ट्रेड सेक्शन में आपका यहीं पे खत्म होता है। उसके बाद हम आते हैं एनालाइज सेक्शन के ऊपर, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुत सारे डेटा दिए गए जो कि हमें ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ऑप्शन चेन, जिसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ही लिया है, और हम ऑप्शन चेन को कैसे एनालाइज करते हैं इसके ऊपर हमारा सेपरेट वीडियो है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पे जाके आप ऑप्शन चेन का एनालिसिस सीख सकते हैं। अब दूसरा ऑप्शन आता है ओपन इंटरेस्ट। तो यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट का भी काफ़ी एडवांस डेटा दिया जाता है। सबसे पहले आप देख सकते हैं ओ आई चेंज दिया गया है, यानी ओ आई में कितना चेंज हो रहा नहीं हो रहा वो सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। उसके नीचे अगर आप आते हैं तो आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट का डेटा देखने को मिल जाएंगे कि कौन से स्ट्राइक प्राइस पे कितना ओपन इंटरेस्ट है वो क्लियरिटी के साथ देखने को मिल जाएंगे। कौन सा लेवल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा वो भी आप यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद ओपन इंटरेस्ट वर्सेस टाइम, ये भी आप देख सकते हैं, ये भी काफ़ी क्रूशियल है और ये भी आपको ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, स्पेशली जब आप एक्सपायरी को ध्यान में रखते हुए बात कर रहे हैं तो। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे फ्यूचर की बात करें तो फ्यूचर की ओआई को मैक्सिमम लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि फ्यूचर की ओआई में बहुत ज़्यादा मोमेंटम आ जाता है, जिसके कारण से ऑप्शंस भी इन्फ्लुएंस होता है। तो यहाँ पे हमें फ्यूचर ओआई पे भी फोकस करना रहता है और हमें यहाँ पे दिया है तो हमें एक बार ज़रूर देख लेना है कि अगर यहाँ पे कुछ ज़्यादा एक्टिविटी देखने को मिलता है तो इसके बेसिस पे भी हमें ट्रेडिंग डिसीजंस में थोड़ा बहुत चेंजेस करने पड़ेंगे। तो बाकी यही सारे फीचर्स आपको दिए गए हैं एनालाइज सेक्शन के ओआई वाले पार्ट में। उसके अलावा यहाँ पे आपको मल्टी स्ट्राइक ओआई भी देखने को मिल जाएंगे आपको यहीं पे। अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि मल्टी स्ट्राइक ओआई में आपको यहाँ पे पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस में कितना ओपन इंटरेस्ट है और उसका निफ्टी के साथ ओआई कैसा रिलेट कर रहा है, निफ्टी का प्राइस के साथ वो कैसा मूवमेंट दिखा रहा है, वो आपको यहाँ पे क्लियरिटी के साथ देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप स्ट्राइक प्राइस में भी चेंजेस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपका जो रेड कलर का लाइन है वो है आपका ट्वेंटी थाउजेंड कॉल ऑप्शंस का लाइन, और जो ट्वेंटी थाउजेंड पुट ऑप्शंस का वो है आपका ब्लू वाला लाइन, और ब्लैक वाला जो वो निफ्टी का है। तो इन दोनों का ओपन इंटरेस्ट निफ्टी के प्राइस के साथ कैसे मूव कर रहा है वो आप देख सकते हैं और इसके बेसिस पे आप अपने लिए स्ट्रेटजी भी फाइंड कर सकते हैं। ये बेहतरीन चीज़ दिया गया है यहाँ पे। और वहीं पे अगर आप एनालाइज सेक्शन पे जाते हैं तो ओपन इंटरेस्ट और मल्टी स्ट्राइक ओआई तो हमने कवर कर ही लिया। इसके अलावा F I I D I data भी काफ़ी क्रूशियल डेटा है, ये भी हमें ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सीधे आपको नीचे आना है, डी आई कैश में क्या कर रहे हैं, एफ I I cash में क्या कर रहे हैं, इंडेक्स फ्यूचर में क्या काम कर रहे हैं, ऑप्शंस में क्या काम कर रहे हैं, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो एफ I I D I का क्या एक्टिविटी है मार्केट को लेके वो भी आपको यहाँ पे क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे आपको लाइव ऑप्शंस चार्ट भी देखने को मिल जाएंगे। लाइव ऑप्शंस चार्ट पे अगर आप क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे भी आपको सारा कुछ देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे जो भी आपका सिलेक्शन है, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड का कॉल ऑप्शंस है और ट्वेंटी थाउजेंड का पुट ऑप्शन है, सबसे पहला सिलेक्शन है। दूसरा सिलेक्शन है नाइनटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी का कॉल ऑप्शंस और नाइनटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी का पुट ऑप्शंस। तो देखिए इन दोनों का प्रीमियम निफ्टी के साथ कैसा मूव कर रहा नहीं कर रहा, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उन दोनों का कॉल साइड की तरफ ओपन इंटरेस्ट क्या है, पुट साइड की तरफ ओपन इंटरेस्ट क्या है, निफ्टी के प्राइस के साथ वो आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा और आप नीचे आएंगे तो आपको ओ आई चेंज, यानी जो हमने स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट किया उसके ओपन इंटरेस्ट में क्या चेंजेस हो रहा है और उसका प्राइस फिर उसका निफ्टी के प्राइस के साथ कैसा रिलेशन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। फिर आपको यहाँ पे P C R in put call ratio देखने को मिल जाएंगे और पुट कॉल रेशियो भी इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसके बेसिस पर हम अपने ट्रेडिंग डिसीजंस को आसान बना सकते हैं। उसके अलावा मैक्स पेन भी यहाँ पे आपको दिए गए हैं, फ्यूचर का जो ओपन इंटरेस्ट है वो भी दिया गया, फ्यूचर में जो ओपन इंटरेस्ट चेंज हो रहा है वो भी दिया गया, यानी आपको यहाँ पे मल्टीपल चीज़ें दिए गए हैं, बस आपको इसका इस्तेमाल करना है। और इसके ऊपर हमारा डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है कि इन सब के बेसिस पे कैसे हमें ट्रेड करना है, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। और ये सारा वाकई आपको हेल्प करता है अगर आप एफ एन ओ में ट्रेडिंग करते हैं, F N O trading decisions लेने से पहले कोई भी अगर आप ट्रेड ले रहे हैं तो उससे पहले अगर आप इन सारे डेटा को एक बार देख लेंगे, स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट लगेगा, लेकिन जैसे आप इसका इस्तेमाल करना शुरू करोगे वैसे वैसे ऑप्शंस ट्रेड का जो एक्यूरेसी लेवल है वो आपका धीरे धीरे इंप्रूव होना शुरू करेगा। तो इसलिए sensibull के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ये सारा कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, तो इसका फ़ायदा आपको ज़रूर उठाना चाहिए। तो यहाँ पे हमने एनालाइज सेक्शन में देख लिया। इसके अलावा यहाँ पे आपको मल्टी स्ट्रैडल स्ट्रैंगल चार्ट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आप यहाँ पे मल्टी स्ट्रैडल स्ट्रैंगल चार्ट की बात करें तो ये बहुत कम आपको देखने को मिलता है, ये देखने में आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, लेकिन देखिए यहाँ पे ये बहुत आसान कर देता है आपके ट्रेडिंग डिसीजंस को, और ट्रेडिंग डिसीजंस ये आपके हाई क्वालिटी ट्रेडिंग डिसीजंस को इम्प्रूव करेगा। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या दिया, जो हमने यहाँ पे स्ट्रैडल या स्ट्रैंगल जो भी हमने स्ट्रेटजी हेजिंग स्ट्रेटजी बनाया, ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी का कॉल ऑप्शन है और ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी का पुट ऑप्शन है। At the same time twenty thousand का कॉल ऑप्शन है, ट्वेंटी थाउजेंड पुट ऑप्शन है। आप यहाँ पे अपने हिसाब से कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पे रेफरेंस दिया गया जो कि आपको समझाने के लिए। तो देखिए सबसे पहले क्या किया गया, दोनों का कंबाइंड प्राइस दिया गया, यानी ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी का कॉल और ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी का पुट ऑप्शंस का दोनों कंबाइंड प्राइस है वन सिक्सटी एट। वही ट्वेंटी थाउजेंड कॉल और ट्वेंटी थाउजेंड पुट दोनों का कंबाइंड प्राइस है आपका वन फिफ्टी सिक्स। अब दोनों का चार्ट दिया गया है और उसके साथ निफ्टी का मोमेंटम कैसा हो रहा, निफ्टी का प्राइस ऊपर नीचे जा रहा, क्या जा रहा, वो आपको यहाँ पे क्लियरिटी के साथ देखने को मिल जाएंगे।
तो इसके बेसिस पे भी आप रिलेशन बैठा सकते हैं। उसके अलावा नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको वी वैप भी दिया गया। वी वैप का लेवल 160 है, स्ट्रेटजी का हमारा पूरा का पूरा प्राइस आपका 151 है, और जो हमने स्ट्राइक प्राइस चूज किया 20,050 का कॉल, 20,050 का पुट, उन दोनों का इंडिविजुअल प्रीमियम कितना है वो भी आपको देखने को मिल रहा है। यानी स्ट्रेटजी प्राइस के साथ साथ इंडिविजुअल प्राइस यानी इंडिविजुअल प्रीमियम में भी कितना ऊपर नीचे देखने को मिल रहा है वो भी आपको यहाँ पे बताया जा रहा है। उसके नीचे उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के कॉल और पुट ओआई में क्या चेंजेज हो रहे हैं वो सारा कुछ देखने को मिल रहे हैं। मतलब डेटा में कोई कमी नहीं है, बस आपको यहाँ पे थोड़ा सा मेहनत करना, इस डेटा का इस्तेमाल करना for the purpose of trading, और ये हमें ट्रेडिंग डिसीजन बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। इसलिए अगर आप ऑप्शंस ट्रेडर हैं तो आप एक दो महीने ट्रेडिंग छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन इन सब डेटा का इस्तेमाल कैसे करना है वो आप ज़रूर फोकस कीजिए। अगर आप इन सब के बेसिस पे मार्केट को देखोगे, यानी ये सब आपका एक चश्मे की तरह है, ये सारा लेयर अगर आप अपने आईज पे लगा लोगे और उसके बाद अगर आप मार्केट को देखोगे तो ऑप्शंस ट्रेड में आपका डेफिनेटली एक्यूरेसी लेवल आपका 70% के करीब डेफिनेटली हो जाएगा। और 70% होने का मतलब है कि एफ एन ओ ट्रेडर आप एज अ एक्सपर्ट के रूप में काम करोगे, वहां से प्रॉफिट आप बना सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम यही रहता है कि लोग मेहनत करना नहीं चाहते हैं, इन सब डेटा का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ वो call options put options buy करना प्रेफर करते हैं। तो इसलिए इन सबको सीखने में फोकस कीजिए और थोड़ा सा ये सब स्टडी भी कीजिए। और ये सारा कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा कब? जब आपका Demat account Angel One या फिर Zerodha में रहेगा तो नहीं है तो मैंने आपको लिंक दिया ही है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप फ्री में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं। उसके बाद एनालाइज पे हम आते हैं तो यहाँ पे आपको स्टॉक डेटा भी दिया गया, सिर्फ आपको यहाँ पे निफ्टी बैंक निफ्टी नहीं स्टॉक्स में भी दिया गया। अब स्टॉक्स डेटा काफ़ी क्रूशियल डेटा है। यहाँ पे अगर हम फोकस करते हैं स्टॉक डेटा के ऊपर तो यहाँ पे अब आपका स्टॉक डेटा दिया गया, इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पे सी ऑल टेक्निकल सिग्नल्स है, ये ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो देखिए न्यू पेज आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे कौन सा स्टॉक्स है उसमें क्या बना है, जैसे बुलिश मोराबाजू बना है आपका अदानी पोर्ट्स में, एल्केम में आपका बुलिश हैरामिक पैटर्न बना है, फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के ऊपर नीचे है कौन है, अंबुजा सीमेंट्स है। तो पूरा का पूरा आपको ये सारा कुछ देखने को मिल जाएंगे। आप सेक्टर वाइज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अगर आपको सिर्फ निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक चाहिए तो बाकी सबको अनटिक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारा सेक्टर दिया गया, कौन सा ऐसा सेक्टर जो कि आपको यहाँ पे नहीं है, वो सारा हेल्थ सेक्टर है जो अभी आपका चल रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी है, कंस्ट्रक्शन है, सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो वो सारा कुछ आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। आपको कैंडल्स है, मूविंग एवरेज है, जो भी कुछ आपको करना वो सारा कुछ आप यहाँ पे आसानी से कर सकते हैं। तो ये भी बहुत ही एडवांस डेटा है और ये सारा कुछ आपको पेड सर्विस है, बिल्कुल फ्री नहीं है। फ्री किसके लिए है? अगर आपका ट्रेडिंग और Demat account Angel One या फिर अपस्टॉक में है तो। वहीं उसके अलावा अगर हम स्क्रीनर पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं आपको यहाँ पे स्क्रीनर भी देखने को मिल जाएंगे।
अब स्क्रीनर में क्या है, जो लिक्विड है जिसमें वॉल्यूम में बहुत ज़्यादा स्पाइक आया वो स्टॉक्स आप फाइंड कर सकते हैं। अपकमिंग इवेंट किस किस में वो आप फाइंड कर सकते हैं। लॉन्ग बिल्डअप कहाँ कहाँ पे हुआ वो आप फाइंड कर सकते हैं, जिसको आप बंद करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। शॉर्ट कवरिंग किस किस में हुआ वो आप यहाँ पे फाइंड कर सकते हैं। अभी कोई स्टॉक्स ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। और उसके बगल में हीट मैप भी आपको देखने को मिल रहा है, वो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं एक्सेल सीट में। शॉर्ट बिल्डअप कहाँ कहाँ पे वो आप देख सकते हैं, लॉन्ग अनवाइंडिंग कहाँ कहाँ पे वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आईवी रेंज आप सेलेक्ट कर सकते हैं, उसके हिसाब से भी आपको सारा कुछ देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी कुछ है आप वहाँ पे ही वो सारा कुछ सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल चीज़ें दिए गए हैं, बस आपको सीखने की ज़रूरत है। ट्रेडिंग सिग्नल्स ऑलरेडी मैंने आपको बता ही दिया था, ये आपको इसी वाले सेगमेंट में आ जाता है, स्टॉक डेटा में ही आ जाता है। उसके अलावा यहाँ पे अगर हम बात करें तो आईवी चार्ट भी आपको देखने को मिल जाएंगे, और आईवी चार्ट की जगह पे आप इंडिया विक्स का भी चार्ट देख सकते हैं, वो भी आपको हेल्प करेगा। लेकिन अगर आप आईवी चार्ट भी देखोगे तो आपको बेहतर तरीके से सारा कुछ समझने में हेल्प करेगा। इसके अलावा यहाँ पे एक और चीज़ दिया गया, स्टॉक मार्केट कैलेंडर। अगर आपको अपकमिंग इवेंट के बारे में आइडिया नहीं है तो एक बार मॉर्निंग में आप जरूर देख लीजिए कि यहाँ पे क्या-क्या कुछ इवेंट है। सिर्फ इंडिया के इवेंट को नहीं रिप्रेजेंट करता, ग्लोबली जितने भी मेजर इवेंट है जो हमारे मार्केट को या ग्लोबल मार्केट को इन्फ्लुएंस कर सकता है वो सारा कुछ देखने को मिल जाएंगे। जैसे यहीं पे देख सकते हैं यूएस मार्केट का डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन डेटा जो कि फोर्टीन ऑफ सितंबर को आएगा, वो सारा कुछ है। किस दिन हॉलीडे है नहीं है वो सारा कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे आपका हॉलीडे आपका नाइनटीन ऑफ सितंबर ट्यूसडे को, तो वो सारा कुछ दिया गया। तो यहाँ पे पूरा का पूरा आपको ग्लोबल इवेंट का कैलेंडर है, एफ एन ओ स्टॉक्स का रिजल्ट जो भी सेशन आता है, किसका कितना आ, कब रिजल्ट है, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारा का सारा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, बस आपको इसका इस्तेमाल करने आना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं कि आपको यहाँ पे अब क्लियरिटी के साथ आइडिया मिल गया होगा कि sensibull का जो प्लेटफॉर्म है वो काफ़ी एडवांस है और काफ़ी ज़्यादा फीचर्स दिए गए हैं, उसका कैसे इस्तेमाल करना है वो आपको समझ में आ गया होगा। कहीं भी कुछ भी कन्फ्यूजन है या फिर किसी पर्टिकुलर सेक्शन के ऊपर आप स्पेशल वीडियो चाहते हैं तो बस आपको क्या करना, कमेंट करना और हम कोशिश करेंगे कि उसके ऊपर वीडियो लेके आएँ। सो that's all, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के साथ। जय हिंद।